हेलो मेरे दोस्तों, मैं राहुल और स्वागत है आप लोगों का आपके अपने यूट्यूब चैनल RK Centre पर। दोस्तों आज के वीडियो में हम लोग एक मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन को क्लियर करने वाले हैं जो कि आपके एग्जामिनेशन के दृष्टिकोण से मोस्ट इंपॉर्टेंट होने वाले हैं। ठीक है तो दोस्तों देखिए, अगर आज के क्वेश्चन की बात करें तो क्वेश्चन आपका इस प्रकार से पूछा हुआ है कि भारतीय शिक्षा प्रणाली में विक्रमशिला विश्वविद्यालय के योगदान की विवेचना करें कि आखिर विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है वो भारतीय शिक्षा प्रणाली में किस प्रकार का योगदान देता है, उसके बारे में क्या करना है, जानना है। तो दोस्तों आपको बिल्कुल घबराने की जरूरत नहीं है क्योंकि इसका PDF भी आपको मिलने वाला है, ठीक है। और MJ1 history के तहत यार आपका bbmku में, ठीक है, जिस इसके अंतर्गत जितने भी आपके क्वेश्चन होने वाले हैं वीवीआई क्वेश्चन, सबका आंसर मैं करवाने वाला हूँ, ठीक है। तो जल्द से जल्द आप लोग वीडियो में जुड़ जाए, ठीक है, चैनल को सब्सक्राइब कर लें ताकि इससे रिलेटेड जितने भी क्वेश्चन है मैं जल्द से जल्द आपको बना के दे दूँ, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे बात आती है विक्रमशिला विश्वविद्यालय की, है ना। तो अगर बात करें विक्रमशिला विश्वविद्यालय की तो ये जो है ना भारत का एक प्रसिद्ध क्या है, शिक्षा का केंद्र था, मीन्स विश्वविद्यालय था। क्या विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है भारत का एक प्रसिद्ध क्या था, विश्वविद्यालय था, जो नालंदा के ही तरह, नालंदा विश्वविद्यालय जानते होंगे, ठीक है, नालंदा विश्वविद्यालय की तरह ही क्या था, प्रसिद्ध था, विश्व विख्यात था, विश्वविख्यात था ये। लेकिन हुआ क्या था कि यहाँ पे मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी के द्वारा क्या कर दिया गया, इसको जला दिया गया। किसको जला दिया गया? विक्रमशिला विश्वविद्यालय को तहस नहस कर दिया गया। तो आखिर क्यों तहस नहस कर दिया गया, ये सारी बातों को जानने के लिए वीडियो को अंत तक देखें, ठीक है, क्योंकि आपको एग्जामिनेशन में लिखना पड़ेगा दोस्तों। तो किस प्रकार से आप लिखिएगा वो आपको जानना है, ठीक है। तो सबसे पहले आपको क्या करना है, परिचय लिखना है। सबसे पहले क्या करना है दोस्तों, परिचय लिखना है कि आखिर विक्रमशिला विश्वविद्यालय है क्या और इसका स्थापना किसने किया था, है ना। तो इस प्रकार से आपको लिखना है कि विक्रमशिला, विक्रमशिला भारत का एक प्रसिद्ध शिक्षा केंद्र था। इस विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात करें तो ये जो है ना भारत का एक प्र-, क्या था, प्रसिद्ध विश्वविद्यालय था। नालंदा विश्वविद्यालय और विक्रमशिला विश्वविद्यालय दोनों पाल राजवंश के राज्यकाल में शिक्षा के लिए जगत प्रसिद्ध थे, ठीक है। अगर नालंदा विश्वविद्यालय की बात करें और विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात करें तो ये दोनों जो है ना पाल राजवंश में, पाल राजवंश में जो है ना शिक्षा के लिए विश्वविख्यात थे। क्या थे? विश्वविख्यात थे, मतलब विश्व में प्रसिद्ध थे कि यहाँ पे सबसे बढ़िया क्या, मतलब उच्च प्रकार का शिक्षा दिया जाता है। कहाँ पे? नालंदा में और विक्रमशिला विश्वविद्यालय में। आगे बताया जाता है वर्तमान समय में बिहार के भागलपुर जिले का अतिंचक गांव वही है जहां विक्रमशिला थी। मीन्स कहा गया है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय जहां पे था ना, आज वहां पे जो है ना बिहार के भागलपुर जिले में जो है ना एक गाँव बन चुका है जिसका नाम क्या है, अतिंचक वन। क्या है? अतिंचक जो है वो गांव यहाँ पे बन चुका है, ठीक है। कोई पूछ-, क्वेश्चन पूछेगा आपको कि जहाँ पे विक्रमशिला विश्वविद्यालय था वहां पे आज कौन सा गांव है, तो अतिंचक गांव है, ठीक है। इस प्रकार से आपको बता देना है। आगे क्या लिखा हुआ है कि 8वीं शताब्दी में पाल राजा धर्मपाल बौद्ध शासक ने किया था। मतलब इसका स्थापना जो है वो किसने किया था दोस्तों, तो पाल राजा धर्मपाल जो है ये बौद्ध शासक था और इसी ने क्या किया था, 8वीं शताब्दी में जो है पाल मतलब ध-, क्या बोलते हैं इसको, विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किया था, ठीक है।
अब देखिए यहाँ तक तो हम लोग हम लोगों ने इसके परिचय को समझ लिया, ठीक है। अब नेक्स्ट हम लोग को समझना है ना कि आखिर विक्रमशिला विश्वविद्यालय की स्थापना किस प्रकार से किया गया, ठीक है। तो देखिए बताया जाता है कि धर्मपाल द्वारा स्थापित विक्रमशिला विश्वविद्यालय बिहार राज्य के भागलपुर जिले में स्थित है। धर्मपाल मीन्स पाल राज, राजवंश के राजा के द्वारा, शासक के द्वारा स्थापित विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है ना वो बिहार राज्य के भागलपुर जिले में है। कहाँ पे है? बिहार राज्य के भागलपुर जिले में स्थित है और आज भी है, ठीक है। मीन्स आज भी है कहने का मतलब वहाँ पे दूसरा गांव बन चुका है, लेकिन वो विश्वविद्यालय क्या हो चुका है, खत्म हो चुका है, जिसको किसने खत्म कर दिया था? बख्तियार खिलजी ने जो है ना वो क्या कर दिया था, तहस नहस कर दिया था। वही बोला गया आगे कि जिसे 1203 ईस्वी में मोहम्मद बिन बख्तियार खिलजी द्वारा नष्ट कर दिया गया था, जिसको जो है ना 1203 ईस्वी में बख्तियार खिलजी के द्वारा क्या कर दिया गया था, नष्ट कर दिया गया था। इस आक्रमण के समय वहां के कुलपति शाक्यश्री भद्र थे। और इस आक्रमण के समय वहां के कुलपति जो थे ना वो कौन थे? शाक्यश्री भद्र थे। कौन थे? शाक्यश्री भद्र थे। आपको पूछा जाएगा क्वेश्चन में, एमसीक्यू में पूछा जाएगा कि जिस समय विक्रमशिला विश्वविद्यालय पर बख्तियार खिलजी ने आक्रमण किया था उस समय वहां के कुलपति कौन थे? तो कौन थे? शाक्यश्री भद्र। कौन थे? शाक्यश्री भद्र, ठीक है। नेक्स्ट अब देखिए आगे बताया गया कि इसकी स्थापना पल्लवी शासक धर्मपाल ने, कि धर्मपाल के शासनकाल में हुई थी। आपको मैंने बताया था कि इसका स्थापना जो है वो धर्मपाल के शासनकाल में हुआ था, ठीक है। बताया जाता है कि परवर्ती पाल शासकों के संरक्षण में ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में अंतर्राष्ट्रीय महत्व का विश्वविद्यालय बनकर उभरा था, ठीक है। और ये जो विश्वविद्यालय है, कौन सा विश्वविद्यालय? विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ये ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में जो है ना अंतर्राष्ट्रीय उपलब्धि हासिल करके ये आगे बढ़ा था, मीन्स फेमस हो गया था ये। कौन विश्वविद्यालय? कौन सा? विक्रमशिला विश्वविद्यालय, ठीक है। और बताया जाता है कि एक ऐसा समय आया कि इसने नालंदा विश्वविद्यालय को पीछे छोड़ दिया और उसका प्रबंधन भी यहीं से होने लगा, ठीक है। और एक ऐसा समय भी आ गया जब क्या हुआ कि ये जो है ना, ये यूनिवर्सिटी जो है मीन्स विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है नालंदा विश्वविद्यालय को पीछे छोड़ दिया। नालंदा का जितना भी सारा कार्य होता था वो विक्रमशिला विश्वविद्यालय से ही होता था, ठीक है। इस, इस प्रकार से हम लोग कह सकते हैं कि नालंदा का जो शिक्षा प्रणाली था वो क्या था, बहुत ही बहुत ही उच्च किस्म का था, ठीक है। अब देखिए क्वेश्चन में आपको पूछा था, हम लोगों को पूछा था कि यहाँ का शिक्षा व्यवस्था, कि यहाँ का आखिर शिक्षा व्यवस्था कैसा है, ठीक है। तो चलिए जानते हैं कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय का शिक्षा व्यवस्था कैसा है। देखिए अगर बात करें विक्रमशिला विश्वविद्यालय की शिक्षा प्रणाली का, तो देखिए यहाँ पे क्या था कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय में छह महाविद्यालय थे। अगर विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात करें तो यहाँ पे जो है ना छह महाविद्यालय थे। कहाँ पे? विक्रमशिला विश्वविद्यालय में। और प्रत्येक में जो है ना एक केंद्रीय कक्ष तथा 108 अध्यापक थे। और एक केंद्र में जो है ना 108 अध्यापक रहते थे, मीन्स हजार स्टूडेंट पे 108, मतलब एक सौ टीचर रहते थे वहां पे, ठीक है।
केंद्रीय कक्ष को विज्ञान भवन कहा जाता था। और केंद्रीय जो कक्ष है ना उसको क्या कहा जाता था? विज्ञान भवन कहा जाता था, ठीक है। बताया जाता है कि प्रत्येक महाविद्यालय में एक प्रवेश द्वार होता था। प्रत्येक महाविद्या महाविद्यालय में जाने के लिए जो है ना एक प्रवेश द्वार होता था। जैसे हम लोग कभी कॉलेज जाते हैं तो एक प्रवेश द्वार होता है ना, तो वैसे कोई भी महाविद्यालय में जाने के लिए जो है ना एक प्रवेश द्वार होता था तथा प्रत्येक प्रवेश द्वार पर एक एक द्वार पंडित बैठता था। और प्रत्येक द्वार, जैसे द्वार जहाँ पे, जहाँ से हम लोग घुसते हैं, ठीक है, जहाँ पे प्रवेश करते हैं, वहाँ पे क्या होता था, एक द्वार पंडित बैठता था। जैसे अभी हम लोग सिक्योरिटी गार्ड बैठता है ना, वैसे पहले द्वार पंडित बैठता था। और वो क्या करता था, उसका क्या काम था, उसका काम था टेस्ट लेना, ठीक है। जो द्वार पंडित बैठता था ना वो टेस्ट लेता था कि क्या आप इस यूनिवर्सिटी में पढ़ने योग्य हैं कि नहीं है, ठीक है, आप किस प्रकार से यहाँ पे पढ़ सकते हैं कि नहीं पढ़ सकते, वो टेस्ट लेता था, ठीक है। देखिए आगे बताया गया है कि द्वार पंडित द्वारा परीक्षण किए जाने के बाद ही किसी विद्यार्थी का महाविद्यालय में प्रवेश संभव था, ठीक है। और द्वार पंडित द्वारा परीक्षण किए जाने के बाद ही, जब वो परीक्षण कर लेता था उसके बाद ही किसी विद्यार्थी का महाविद्यालय में प्रवेश होना संभव था, अन्यथा उसको प्रवेश नहीं मिलता था, ठीक है, किसको, विद्यार्थियों को। आगे बताया गया कि कनक के शासनकाल में निम्नलिखित द्वार पंडित को के नाम हमें मिलते हैं, ठीक है। कनक के शासनकाल में जो है ना निम्नलिखित द्वार पंडित के नाम जो है हम लोग को देखने को मिलते हैं, ठीक है। देखिए पूर्व द्वार पे कौन रहते थे, आचार्य रत्नाकर शांति रहते थे, ठीक है। पश्चिमी द्वार पे कौन रहते थे, वागीश्वर कृति रहते थे, ठीक है। उत्तर द्वार पे कौन रहते थे, नरोप रहते थे। फिर दक्षिणी द्वार पे कौन रहते थे, प्रज्ञा करमती रहते थे। पश्चिमी केंद्रीय द्वार पे कौन रहते थे, रत्नावरज रहते थे। फिर द्वितीय केंद्रीय द्वार पे कौन रहते थे, ज्ञान श्री मित्र रहते थे, ठीक है। इस प्रकार के जो लोग हैं, मतलब इस प्रकार से जो द्वार पंडित जो है वो क्या करते थे, सभी द्वार पे अलग अलग जगह रहते थे, ठीक है, जो विद्यार्थियों का परीक्षण करते थे। आप लोग इसका स्क्रीनशॉट करके रख लें क्योंकि ये जो है आपको काम देने वाला है, ठीक है। आपको एग्जामिनेशन में ये लिखना है, मोस्ट इंपॉर्टेंट रूप से लिखना पड़ेगा, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आगे बताया क्या है कि विक्रमशिला विश्वविद्यालय का पाठ्यक्रम नालंदा की भांति विस्तृत नहीं था। अगर विक्रमशिला विश्वविद्यालय की बात करें तो यहाँ का जो सिलेबस था वो नालंदा के जैसा बड़ा नहीं था, है ना। यहाँ के पाठ्यक्रम में व्याकरण, तर्कशास्त्र, मीमांस, तंत्र विद्या, विधि आदि शामिल था, ठीक है। यहाँ पे जो है ना, यहाँ का जो पाठ्यक्रम था, मीन सिलेबस था, उसमें से क्या क्या बताया जाता था, तो व्याकरण बताया जाता था, तर्कशास्त्र बताया जाता था, मीमांस बताया जाता था, तंत्र विद्या बताया जाती थी, विधि, और ये सब चीज़ बताया जाता था। मीन्स ज़्यादा या बड़ा सिलेबस नहीं था, ठीक है। यह बौद्ध धर्म की वज्रयान शाखा का प्रमुख केंद्र था। यह जो है ना बौद्ध बौद्ध धर्म का जो वज्रयान जो था उसका प्रमुख केंद्र था। कौन? विक्रमशिला विश्वविद्यालय। बताया जाता है कि यहाँ के आचार्यों में हमें दीपंकर श्रीज्ञान, अभयंकर गुप्ता, ज्ञानपाद वैरोचन, रक्षित जेतारी, रक्षित शांति, ज्ञान ज्ञान श्रीमित्र, रत्नावज, तथागत, रक्षित आदि के नाम मिलते हैं। मतलब ये सब जो है ना आचार्यों के नाम है जो वहाँ पे क्या करते थे, पढ़ाया करते थे, ठीक है। आपको पूछेगा कि यहाँ के कुछ आचार्यों का नाम बताएं तो आपको बता देना दीपंकर, श्री ज्ञान, अभयंकर गुप्ता, ज्ञानपाद, ठीक है, रक्षित, जेतरी, ये सब का नाम आपको लिख देना है वहाँ पे, ठीक है। और अगर इस प्रकार से आप नाम वगैरह वहाँ पे लिख दोगे ना, सारा डिटेल्स के साथ लिखोगे ना, ठीक है, तो एक टीचर जो है ना कभी नहीं चाहेगा कि मैं स्टूडेंट का नंबर जो है वो काट ले, ठीक है, क्योंकि वो देख करके ही अट्रैक्ट हो जाएगा आपके आंसर पे, ठीक है। लेकिन आपको क्या करना है, एकदम फॉर्मेट बाय फॉर्मेट जो है ना एकदम सही तरीके से लिखना है एकदम, ठीक है। नेक्स्ट देखिए आगे बताया जाता है कि अतीश दीप-, दीपंकर श्री ज्ञान यहाँ के कुलपति रह चुके हैं, ठीक है। अतीश दीप-, दीपंकर श्री ज्ञान जो है ना यहाँ के क्या रह चुके हैं, कुलपति रह चुके हैं। और ये जो है उदंतपुरी विश्वविद्यालय के छात्र थे। और ये जो है कौन थे, उदंतपुरी विश्वविद्यालय के छात्र थे, लेकिन यहाँ पे क्या हो चुके हैं, कुलपति रह चुके हैं, ठीक है। बताया जाता है कि और विक्रमशिला विश्वविद्यालय के आचार्य बने, और विक्रमशिला विश्वविद्यालय आने के बाद यहाँ पे क्या बन गए, आचार्य बन गए, मीन्स प्रोफेसर होता है ना, वैसे आचार्य बन गए थे, ठीक है। आचार्य दीपंकर हीनयान, महायान, वैशेषिक और तर्कशास्त्र के प्रकट विद्वान थे, ठीक है। अगर आचार्य दीपंकर की बात किया जाए तो ये जो है ना हीनयान, महायान, वैशेषिक और तर्कशास्त्र के क्या थे, प्रखंड विद्वान थे। विद्वान का मतलब समझते हैं इसको, इन चीज़ों का जो है, इन सब्जेक्टों का जो था काफ़ी ज्ञान था इनको, आचार्य दीपंकर को, ठीक है। पूछा जाएगा आचार्य दीपंकर जो है वो किस चीज़ में प्रखंड विद्वान थे, तो हीनयान में, महायान में, तर्कशास्त्र में, वैशेषिक में, ठीक है। ये सब आपको बता देना है। नेक्स्ट आपको बताना है कि बारहवीं शताब्दी में विक्रमशिला विश्वविद्यालय के आचार्य अभयंकर गुप्ता थे। बारहवीं शताब्दी में जो है विक्रमशिला विश्वविद्यालय के आचार्य कौन थे, अभयंकर गुप्ता थे। वे तंत्र विद्या के विद्वान थे और वे जो है ना तंत्र विद्या के क्या थे, विद्वान थे, ठीक है। इन्होंने संस्कृत और तिब्बती भाषा में कई रचनाएं की। इन्होंने क्या किया, संस्कृत और तिब्बती भाषा में कई रचनाएं किया था। बारहवीं शताब्दी में यहाँ लगभग तीन हजार विद्यार्थी थे। और बारहवीं शताब्दी की बात करें तो यहाँ पे जो है ना लगभग कितने विद्यार्थी थे, तीन हजार विद्यार्थी थे। इनमें अधिकांश तिब्बती छात्र होते थे और इन स्टूडेंटों में जो है ना अधिकतर कौन होते थे, तिब्बत के छात्र होते थे। कौन होते थे, तिब्बत के छात्र होते थे। और यहाँ पे जो है ना एक विशाल पुस्तकालय भी होता था। कहाँ पे, विक्रमशिला विश्वविद्यालय में जो है ना एक विशाल पुस्तकालय, पुस्तकालय मतलब अभी आज के ज़माने में लोग लाइब्रेरी बोलते हैं ना, तो वहाँ पे पुस्तकालय भी होता था। और वहाँ पे इतना किताबें थी जो लमसम एक महीना तक जलता रहा था, ठीक है। तो सोचिए कि कितना किताब वहाँ पे रहा होगा। फिर देखिए आगे बताया गया कि यहाँ के स्ना-, स्नातकों, स्नातकों को पंडित, महापंडित, उपाध्याय और आचार्य ऐसी उपाधियां भी दी जाती थी, ठीक है। और यहाँ से जो स्नातक पास करते थे, मतलब जो ग्रेजुएट होते थे ना, उन लोगों को उपाधियां दिया जाता था। पंडित का उपाधि, महापंडित का उपाधि, उपाध्याय, आचार्य ऐसी उपाधियां उन लोगों को दिया जाता था, ठीक है। ये उपाधियां क्रमशः उच्चतर उपाधियां थी। और ये जो है ना उच्च किस्म का क्या होता है, उपाधि होता है, ठीक है। जैसे मान लीजिए आजकल का जो ग्रेजुएट करता है बच्चा लोग, ठीक है, उन लोगों को अगर म-, पंडित, महापंडित का उप-, क्या दिया, उपलब्धि दे दिया जाए, ठीक है, तो ये बड़ी, बहुत बड़ी बात है। लेकिन अभी दिया जाता है क्या, नहीं, लेकिन पहले का स्टूडेंटों को दिया जाता था।
फिर आगे बताया गया है कि ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी में विक्रमशिला विश्वविद्यालय भारत का सर्वप्रसिद्ध विश्वविद्यालय था, ठीक है। और ग्यारहवीं और बारहवीं शताब्दी की बात करें तो विक्रमशिला विश्वविद्यालय जो है भारत का सर्वप्रसिद्ध क्या था, विश्वविद्यालय बन चुका था, विश्वविख्यात विश्वविद्यालय ये बन गया था। इसने तिब्बत में भारतीय सभ्यता और संस्कृति का प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका अदा किया, ठीक है। इसने क्या किया कि तिब्बत में जो है ना भारतीय सभ्यता और संस्कृति के प्रचार प्रसार में महत्वपूर्ण भूमिका निभाया, ठीक है। क्यों? क्योंकि तिब्बत के छात्र जो है ना यहाँ पे क्या करते थे, पढ़ाई करते थे, ठीक है। यहाँ पर तिब्बती तिब्बती विद्यार्थियों की संख्या सर्व सर्वाधिक थी, ठीक है। और यहाँ पे सबसे अधिक मात्रा में कौन स्टूडेंट रहते थे, तिब्बत के छात्र रहते थे। उनके लिए यहाँ पर प्रत्येक अतिथिशाला भी थी, ठीक है। यहाँ पे जो है ना उनके रहने के लिए अतिथिशाला गेस्ट हाउस होता है ना, वैसे गेस्ट हाउस बनाया जाता था, ठीक है। वहाँ पे गेस्ट हाउस में वो लोग रहते थे, कौन, तिब्बत के छात्र, ठीक है। अब देखिए यहाँ पे, यहाँ तक तो हम लोग सब कुछ जान गए कि इसका शिक्षा व्यवस्था कैसा था, सब कुछ कैसा था, यहाँ तक हम लोग क्लियरली समझ गए, ठीक है। अब हम लोग समझते हैं कि इसका पतन कैसे हुआ, है ना। तो देखिए बताया जाता है कि बारह सौ तीन ईस्वी में, बारह सौ तीन ईस्वी में मुस्लिम आक्रमणकारी मोहम्मद बख्तियार खिलजी ने इस विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया, ठीक है। बारह सौ तीन ईस्वी में क्या किया, मुस्लिम आक्रमणकारी मोहम्मद बख्तियार खिलजी ने क्या कर दिया, इस विश्वविद्यालय को नष्ट कर दिया और यहाँ के भिक्षुओं को निर्दयी रूप से सामूहिक हत्या कर दी, ठीक है। यहाँ पे जितने भी भिक्षु थे उसको क्या कर दिया, वहाँ पे उसको जो है ना सामूहिक हत्या कर दिया, मतलब वो लोगों को जो है ना एक साथ मिला करके सबको मार दिया। इस समय यहाँ के कुलपति शाक्यश्री भद्र थे, ठीक है। इस, इस समय जो है ना यहाँ के कुलपति कौन थे, शाक्यश्री भद्र थे, ठीक है। और वे जो है ना वे अपने अनुयायियों के साथ बच बचाकर तिब्बत भाग गए थे, ठीक है। और वे जो है कैसे करके बच गए थे, मीन्स वे अपने अनुयायियों के साथ में जो है ना कैसे भी करके बच करके कहाँ भाग गए थे, तिब्बत भाग गए थे। क्योंकि तिब्बत के स्टूडेंट जो है ना यहाँ पे पढ़ाई करते थे और तिब्बत के लोग जो है ना उनका बहुत आदर सम्मान करते थे, इसलिए यहाँ से बच बच कर कहाँ भाग गए थे, वो तिब्बत भाग गए थे। तो उम्मीद करते दोस्तों कि ये क्वेश्चन आपको समझ में आ गया होगा और जो भी मैं आपको समझाया वो आपको डिटेल तरीके से समझ में आ गया होगा, ठीक है। अगर आपको इसका पीडीएफ चाहिए होगा तो पीडीएफ का लिंक जो आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिलेगा, पीडीएफ का नहीं WhatsApp Group का लिंक मिलेगा, वहाँ से आप लोग WhatsApp Group में ज्वाइन हो जाए, क्योंकि एग्जामिनेशन के समय सारा पीडीएफ आपको वहीं पर भेज दिया जाएगा। उसके साथ साथ अगर और भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन चाहिए होंगे तो उसका भी लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया रहेगा, ठीक है। तो मिलता है नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद जय भारत।